Shahrukh Khan की Pathaan film को रिलीज होने में अब एक महीने से भी कम समय बचा है। film का Teaser आ चुका है, film के दो गाने रिलीज हो चुके हैं। trailer को लेकर कोई खैर खबर ही नहीं। trailer कब आएगा इसका भी किसी को पता नहीं और ना ही यशराज फिल्म्स ने इस बारे में अनाउंसमेंट किया है। Shahrukh Khan से भी जब फैंस ने पूछा कि सर Pathaan का trailer कब आएगा तो Shahrukh Khan ने भी गोलमाल जवाब दिया। Shahrukh Khan ने कहा कि मेरी मर्जी, जब मैं डिसाइड करूंगा तब आएगा। आखिर ऐसी क्या बात है कि मेकर्स Pathaan का trailer रिलीज नहीं कर रहे हैं? जहां दो गाने आ चुके हैं, विवाद भी खड़ा हो चुका है, वहीं लोगों ने इस film को प्यार भी दिखाया है। ऐसे में यशराज फिल्म्स किस बात को लेकर चिंतित है कि वो इस film के trailer को रिलीज नहीं कर रहा है? अकॉर्डिंग टू सोर्सेज, जो कंट्रोवर्सी खड़ी हो रही है उससे यशराज फिल्म सकते में आ गया है और मेकर्स सोच रहे हैं कि किस तरीके से trailer को रिलीज किया जाए ताकि विवाद खत्म हो, क्योंकि अभी तक Shahrukh Khan के नाम के कई जगह प्रोटेस्ट हो चुके हैं, पुतले जलाए जा चुके हैं, film के पोस्टर्स तक फाड़े जा चुके हैं। ऐसे में trailer रिलीज करके मेकर्स मुसीबत को और ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहते। वैसे एक रिपोर्ट ये भी कही जा रही है कि मेकर्स trailer को रिलीज करने के लिए सही समय का इंतजार कर रहे हैं और अभी सही समय नहीं है। अभी न्यू ईयर और क्रिसमस का टाइम है, लोग छुट्टियों पर गए हैं, लोग ट्रैवल कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि नए साल में पहले हफ्ते में Pathaan film के trailer को रिलीज किया जाएगा। इस film को बहुत ही शानदार तरीके से रिलीज किया जा रहा है। Pathaan बॉलीवुड इंडस्ट्री की पहली film होगी जिसको आईसीई फॉर्मेट में रिलीज किया जाएगा। आईसीई फॉर्मेट ये होता है कि आपको स्क्रीन के अलावा साइड पैनल्स पर भी film दिखती है, यानी कि स्क्रीन के साइड में भी छोटी-छोटी स्क्रीन्स होगी जहां से film देख सकेंगे। वैसे आईसीई film आईसीई फॉर्मेट के थिएटर्स में ही काम करेगी। अब तक पीवीआर ने दिल्ली में आईसीई एक थिएटर बना दिया है। इसके अलावा ऑल ओवर इंडिया कहीं भी आईसीई फॉर्मेट के थिएटर नहीं है। अब तक इंडिया में आईसीई फॉर्मेट पर सिर्फ हॉलीवुड film अवतार को रिलीज किया गया था और Pathaan इंडिया की पहली film होगी जिसे आईसीई फॉर्मेट में रिलीज किया जाएगा। अब तक ये तकनीक हॉलीवुड में इस्तेमाल होती थी, लेकिन अब इंडिया में भी शुरू हो रही है। तो कह सकते हैं कि Pathaan को लेकर Shahrukh Khan कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं, film को हाई टेक्निक से रिलीज कर रहे हैं।